Hello everyone, welcome back to my channel जैसे कि आप सभी ने मुझे कहा था कि Search and Indies के उपर और एक वीडियो बना जिए तो आप ही के लिए देखिए और एक वीडियो बना जा रहा हूँ Search and Indies के उपर Part 2 बना जा रहा हूँ अगर आपने Part 1 नहीं देखा है चलिए दोस्तों आपके सामें देखिए यह वाला कॉर्शन लेकिया हूँ देखिए ऐसे कोर्शन एक्जाम में आते हैं और आप कन्फ्यूज देखते हो कैसे इसको easily solve कर पाओ तो आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ में किस तरह से आप सौर्ट ट्रिक से आप ऐसे समको easily solve कर पाओगे लेकिए उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि आप सब्सक्राइब नहीं करते हो देखिए क्या करोगे ऐसे question के लिए आप simple लिखोगे देखोगे equal to लिखोगे one upon d लिखोगे देखिए bracket लिख दिया मैंने यहाँ पर लिखा मैंने बिग लिखा मैंने plus minus small यहाँ पर small लिख लिए अब देखिए समझाता हूँ देखिए ड मतलब क्या होथा है हि meng math difference मतलब दो number की बीच मीं अंतर क्या है आप देख सकते हो देखिए यहाँ आप नाइन और यृट के बीच में difference क्या है één का difference है आप सब number देख लिए आप सब का difference जो है common difference 1 है difference same होना चाहिए clear हो गया आगे बढ़ते हैं अब अब देखें यहाँ पर big big मतलब क्या है सबसे बड़ा number और small मतलब सबसे छोटा number ठीक है अब देखें यहाँ पर plus minus दिया है तो आप कब plus लोगे कब minus लोगे आप प्लस लोगे उम्मीद करता हूँ clear हो गया है अब देखें क्या लोगे देखिए difference हमारा 1 है और देखिए बड़ा number देखिए root 9 है तो root 9 नहीं लिखोगे इसको simplify करोगे तो root 9 क्या होगा 3 होगा तो आप यहाँ पर 3 लिख लोगे plus small देखिए सबसे चोड़ा number कौन सा है देखिए यहाँ पर root 4 है तो root 4 को solve करोगा 2 होगा तो यहाँ पर आप 2 लिखोगे तो 3 प्लस 2 कितना होगा 5 होगा 1 अपर 1 तो solve होगे अपने आप ही तो यहाँ पर क्या होगे आपका 5 option A आपका answer होगया तो इस तरह से आप easily solve कर सकते हो चलिए और एक sum लेते हैं हम लोग D लिखोगे यहाँ पर आप B लिखोगे प्लस माइनस यहाँ पर small लिखोगे यह formula है अब देखे क्या करने जा रहा हूँ देखे यहाँ पर मैं 1 लिखने जा रहा हूँ difference देखे यहाँ पर सब मैं देखे difference देखे यहाँ पर क्या difference है 1 का difference है ठीक है common difference है अब लिखेंगे यहाँ पर 1 अब देखिए B मतलग क्या बड़ा नंबर होता है बड़ा नंबर देखिए आप ध्यान दीज़े यहाँ पर देखिए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर 3 हो जाएगा क्योंकि रूट 9 जो होता है वो 3 होता है तो यहाँ पर आप 3 तो यहाँ पर आप मैंनस लिख लिए है, अब small number कौन सा देखिए, आप सब में देखोगे आप, तो देखिए, बड़ा number 9 है, और छोटा number का है, root 4 है, तो आप root 4 दिया हुआ है, तो root 4 को solve करोगे, तो देखिए, यहाँ पर 2 आ जाएगा, तो आप यहाँ पर 2 लिखोगे, ठी ठीके, अब देखिए, यहाँ पर क्या होगा, 3-2, 3-2 कितना होगा, 1 होगा, तो आपको लगए, option तो है नहीं, लेकिन देखिए, यह sum थोड़ा different है, आप देख सकते हो, देखिए, यहाँ पर 3 जो है, single में दिया है, वो plus form में दिया है, तो आप क्या करोगे, 3 plus 1 equal to 4, यह र चीज को clear करने के रहे हैं, तो आपके सकते हो, और एक sum हम लेकिया हो, देखिए, इसे हर एक चीज clear हो पाए, देखिए, आप देख सकते हो, यहाँ पर कोई नया समाय है, देखिए, यहाँ डॉट-डॉट के है, महला बीच में बहुत सारे number होंगे, ठीके, तो अब लिखेंगे, B PLUS S, और यहाँ पर PLUS मायनस होता है, हम देख लेंगे, सम के हिसा, आपसे साइन क्या रखना है, आप देख सकते हो, देखिए, यहाँ पर सबका difference देखिए, 2 और 1, difference क्या है, 1 का difference है, 3 और 2, difference क्या है, 1 का difference है, मायनस करने पर जो number आएगा, वह आपका difference होगा, अब देखें यहां लिखें कि 1 upon 1 अब देखें यहां पर B open root 100 सबसे बड़ा number है तो क्या करोगा, भर root 100 लिखो कि इसे solve करोगा, तो क्या answer आएगा 10 answer आएगा, तो यहां पर आप 10 लिख लोगे sign देखें यहां पर plus, plus, plus का दिया है, गर plus का दिया है तो तो यहाँ पर आप माइनस ले लिए आपने और small number देखिए small number जो है root 1 है तो root 1 को solve करोगा क्या होगा answer 1 होगा तो यहाँ पर आप 1 लिख दोगे अब answer क्या होगा देखिए 10 में से 1 गया तो answer कितना होगा 9 होगा तो option देखिए जो b जो दिया हुआ है 9 वो आपका answer होगा है तो इस तरह से s sum को आप easily solve कर सकते हो चलिए और एक sum लेके हैं आप सब के लिए में चलिए जोस्तों आपके सामें देखिए और एक sum लेके हैं और देखिए यह sum लेके हैं अब देख सकते हो देखिए जो मैंने आपके कहATA मैंने बड़ा number मतलव root में कौन सा होगा तो अब देख सकते हो बड़ा number आप बोलोगे root में ये हैं और चोड़ा number बोलोगे root में देखिए यहाँ पर root 5 है लेकिन ऐसा नहीं है बिल्कुल भी नहीं, आपको क्या करना पर देखिए यहाँ पर जो 3 दिया है वो 3 कैसे आया होगा root 9 के वज़े से आया होगा ठीक है, और यहाँ पर जो 2 है वो कैसे आया होगा, root 4 के वज़े से 2 आया होगा, clear है, तो आप देख सकते हो सबसे बड़ा नमबर जो है, वो क्या है root 9 है, तो root 9 को solve करोगा, 3 आंसर आयेगा तो यहाँ पर देखिए, difference देखिए आप difference देखिए 1 है, तो हम यहाँ 1 लिखेंगे और बड़ा नमबर कौन सा है, 3 है तो हम यहाँ पर 3 लिखेंगे, अब plus minus sign कौन सा लेंगे, देखिए, सब जगा पर देखिए, minus minus है, तो minus minus तो क्या करेंगे, हम plus लिखेंगे, यहाँ पर plus लिख लिए हमेने, आप देखिए, small number कौन सा होगा, देखिए, यहाँ पर root 4 है, root 4 को solve करोगे, root 4 को solve करोगे, 2 आएगा, तो यहाँ पर मैं 2 लिख दूँगा, आप देखिए, 3 plus 2 कितना होगा, 5 होगा, चली आगया, तो option number A जो है, वो आपका सही answer हो गया, तो इस तरह से ऐसे puzzle को solve कर सकते हो, चली और एक question लिखेंगे, आप सभी के सामने, चली लिख लिया होगा, तो यह सब को solve करना आपके लिए आसान होगा, तो फटा-फट solve करके मुझे comment करके answer दीजिए, अगर आपने comment करके answer दे दिया, और वो right answer निकल गया, तो जिस मकसद से मैंने ये video बनाया था, मैंने, वो मकसद पूरा हो जाएगा, तो फटा-फट solve कीजिए, और comment करके मुझे answer दीजिए, आपका answer का मुझे इंतिजार रहेगा, तो ये video कैसा लगा, प्लीज comment करके बताइए, video पसंद आया हो, तो लाइक करे ना भूले, और जितना हो सके इस video को अपने दोस्तों का शेयर कीजिए, तो मिलते है अगले video में, तब तक के लिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए, ऐसे ही प्यार देते रहिए, मिलते है अगले video में, तब तक के लिए दूआ मैयार रखना, अल्लाहावस,